हलो एवरिवन, टिकलेज अकडेमी ओफ मैस यूटूब चैनल में अब सभी का स्वागत है आज के वीडियो में मैट्रैसेज ये यूनिट को हम आगे बढ़ाएंगे और आज हम इसमें रैंक ओफ मैट्रेक्स ये टोपिक का फॉर्स प्रॉलेम सॉल करेंगे वैसे इसके पहले भी हमने मैट्रैसेज के काफी सारे प्रॉलेम सॉल किये थे उसी के साथ साथ मैथिमेटिक्स के दूसरे टॉपिक्स भी कवर किये थे तो इसके पहले के सभी प्रॉलेम और सभी टॉपिक्स स्टड़ी करने के लिए आज के वीडियो के description में जाएए बहाँ पे आपको इसके पहले के सभी topics के playlist का link मिल जाएगा वो link पे click करके आप आसान इसे इसके पहले के सभी videos देख सकते हैं तो चलिए आज का lecture start करते हैं आज हमें rank of a matrix का first problem solve करना है तो देखे जो problem आज हमें solve करना है वो आपके सामने है question में क्या लिका है हम पढ़ेंगे find the rank of the following matrix यहाँ पे एक matrix दिया है 3 by 3 का यह matrix का हमें rank find out करना है अब आपको rank क्या होता है वो पता होना चाहिए तो इसका definition काफी आसान है number of non-zero row in a matrix is called rank of a matrix इसका मतलब particular matrix में कितने non-zero row है वो check करना इसका मतलब rank check करना तो चलो देखते हैं इसको example के थूँ आपको समझा के देते हैं जैसे कोई matrix है जैसे matrix A अगर हम यहाँ matrix लेगे 1, 3, 3, 0, 0, 0, 1, 2, 0 यह देखे यह हमने एक matrix लिका है हमें यह matrix का rank अगर आपको पता करना है तो इसका rank पता करना काफी आसान है यहाँ पे आपको non-zero row कितने है बस वो check करना है non-zero row इसका क्या मतलब है देखे यहाँ पे सबसे पहले देखो कितने row है यहाँ पे 3 rows है और 3 columns है इसका जो order है वो है 3 by 3 इसका मतलब यह देखे यहाँ पे हम order अगर लिखे तो इसका order 3 by 3 है इसका मतलब इसमें 3 rows है और इसमें 3 columns है लेकिन यहाँ पे जो 3 rows है उसमें कितने non-zero row है वो check करो non-zero row मतलब सभी elements अगर 0 नहीं है तो ही वो non-zero row कहलाएंगा इसका क्या अर्थ है देखिए यहाँ पे सभी elements 0 है क्या नहीं है इसका मतलब यह एक non-zero row है ओके यहाँ पे सभी element 0 है क्या यस बिल्कुल है यह second row में सभी elements 0 है इसका मतलब यह एक 0 row है then यह third row में check करो क्या यहाँ पे सभी element 0 है नहीं तो इसका मतलब ये भी एक non-zero row है तो यहाँ total कितने non-zero row है यहाँ 2 non-zero row है इसका मतलब इसका rank हो गया 2 तो हम यहाँ पे लिख सकते है rank of matrix A is equal to 2 या तो आप इसको ऐसा भी लिख सकते है row of A equals to that is 2 यह row का symbol है row of A equals to 2 इसका मतलब इसका rank जो है वो 2 है क्योंकि यहाँ पे 2 non-zero row है यह 1 और यह 2 इसका rank 2 हो गया चलो इसको एक और दूसरे example से हम समझ लेता है जैसे मानलो यह कोई example है यहाँ पे हम matrix A दे देंगे और यहाँ पे हम बनाएंगे 1, 2, 0, 3, 4, 0, 3, 8, 0, 0, 3, 5 तो यह हमने यहाँ पे चलो कितने column है तो इसका order है यहाँ पे 3 by 4 क्योंकि इसमें 3 rows है और यहाँ पे 4 columns है लेकिन हमें सिर्फ row को check करना है कि यहाँ कितने non-zero row है इसका मतलब non-zero row मतलब हमने आपको पहले ही बताए अगर कोई row में सभी elements 0 नहीं है इसका मतलब वो non-zero row है तो यह देखिए यह row में सभी elements 0 है क्या नहीं है इसका मतलब यह एक non-zero row है तो finally यह एक non-zero row है यह element में सभी element 0 है क्या नहीं है इसका मतलब यह भी एक non-zero row है और यह element में सभी element 0 है क्या नहीं सिर्फ 3 element 0 है एक element 0 नहीं है इसका मतलब सभी element 0 नहीं है इसका मतलब यह भी एक non-zero row है इसका मतलब यहाँ पे total non-zero row की संक्या कितनी है 3 है देखिए 1, 2, 3 तीन non-zero row है इसका मतलब इसका rank हो गया 3 तो यहाँ पे हम लिखेंगे rank of matrix A is 3 और यहाँ पे हम ऐसा भी लिख सकते है row of matrix A that is 3 तो finally यहाँ पे हमने आपको बता दिये कि rank कैसे check करना आपको non-zero row की संक्या check करना है तो आपको rank का पता चल जाएंगा लेकिन यह जो matrix है यह matrix का order different हो सकता है यहाँ पे 3 by 3 matrix हो सकता है 4 by 4 matrix हो सकता है 3 by 4 matrix हो सकता है 4 by 3 matrix हो सकता है तो ये matrix में rank check करते समय आपको सबसे पहले particular matrix को upper triangular matrix के form में convert करना पड़ेंगा अगर आप matrix को upper triangular matrix में convert कर लेते हैं तो आप आसानी से rank पता कर सकते हैं upper triangular matrix मतलब क्या वो matrix जिसमें lower triangular element 0 होते है ऐसे matrix को upper triangular matrix कहते हैं उसका example देखिए हम आपको example बता रहें जैसे ये कोई matrix है matrix A यहाँ पे अगर हम लिखे 1,2,3,0,2,5,0,0,3 देखिए ये एक upper triangular matrix है कैसे समझ में आ रहा है क्योंकि इसके lower triangular elements 0 है देखिए यहाँ पे जो lower 3 element है वो 0 है और उससे एक triangle बना है तो यहाँ पे lower triangular element 0 है इसका मतलब यह एक upper triangular matrix है यह सब definitions हमने matrices के first lecture में बताए थे वहाँ से आप सभी definitions study कर सकते हैं तो upper triangular matrix क्या है वो तो हमने यहाँ पता दिये लेकिन rank of matrix के problem जो आगे चलके हमें solve करना है उसमें कभी कोई matrix 3 by 3 का हो सकता है या 3 by 4 का हो सकता है या 4 by 3 का हो सकता है तो आपको यह पता होना चाहिए कि order के according particular matrix को upper triangular matrix में convert करते समय कोईसे कोईसे position पे 0 होता है यह आपको पता होना चाहिए जैसे हमें ये problem को solve करना है यह एक 3 by 3 matrix है तो 3 by 3 matrix को आप इसको upper triangular matrix में convert करेंगे तो आपको पता है कि आपको ये 3 element 0 करना है, ये आपको पता है, लेकिन आगे चलके अगर matrix का order change होता है, तो 0 का position कैसे change होता है, वो सुनिए, वो हम यहाँ बता रहे हैं, बहुत ही important है, आप यहाँ पर धेन देंगे, अगर आपके पास ये नहीं लिखा हुआ है, तो आप 4 by 4 matrix के लिए लिखेंगे, then हम यहाँ पर, that is 3 by 4 matrix के लिए लिखेंगे, सभी order के लिए हम आपको बता रहे हैं, कि कहां कहां पर 0 होना चाहिए, और then next हम यहाँ पर लिखेंगे, 4 by 3 matrix के लिए हम यहाँ पर लिखेंगे, तो 3 by 3 matrix है, तो यहाँ पर 9 elements होते हैं, ये तो confirm है, ठ देखे, 4 by 4 में 16 elements यहाँ पे होते हैं, और अब 3 by 4 में यहाँ पे 3 rows रहेंगे, और 4 columns रहेंगे, तो यह देखे, यह 3 rows और 4 columns जो है, वो ऐसे दिये रहेंगे, और ऐसे में, इसमें कहां कहां पे 0 होता है, वो हम बताएंगे, और 4 by 3 में, यहाँ पे 4 rows रहेंगे, और 3 columns रहेंग बहुत important है देखो अगर 3 by 3 का है तो हमने आपको पहले ही बता दिये 3 by 3 matrix में ये 3 ये 3 place पे 0 होना चाहिए देखें ये 3 place पे 0 होना चाहिए तो वो upper triangular matrix है 4 by 4 में देखें ये place पे 0 होना चाहिए ये 3 place ये 3 place और ये तो वो upper triangular matrix होंगा 3 by 4 में ये 0 होना चाहिए तो जो है ये upper triangular matrix हो जाएगा और last में ये जो 4 by 3 है इसमें यहाँ पे 0 हो나 चाहिए ये place पे 0 होना चाहिए तो finally वो upper triangular matrix बन जाएगा तो यहाँ पे हमने ये सब कुछ जो बताया है ये बहुत important है अब हमें matrix के जितने भी rank of matrix के problem solve करना है उसमें different different order के अगर matrix आएंगे तो किस तरह से कहा कहा पे 0 होना चाहिए वो हमने आपको बता दिये अब इसका use करके हम problem solve करेंगे तो चलो आज का problem solve करेंगे यहाँ पे लिखा है question में find the rank of matrix हमें यह matrix का rank find out करना है और यह matrix का यहाँ पे order क्या है इसका order है 3 by 3 और जैसा हमने कहा था कि अगर आपको इसका rank find out करना है तो इसको upper triangular matrix के form में convert करना पड़ेंगा और अगर इसको upper triangular matrix के form में convert करना है इसका मतलब इसके lower triangular elements 0 लेके आना है देखे lower triangular element 0 लेके आना है मतलब यह 3 पे 0 लेके आना है यहां पे 0 लेके आना है यहां पे 0 लेके आना है और यहां पे 0 लेके आना है अगर यह 3 पे 0 आ गया तो यह अपर triangular matrix बन जाएंगा तब हम इसका rank चेक करेंगे तो यह given matrix को हम matrix A कहेंगे तो हम यहाँ लिखेंगे matrix A that is 1, 3, 5, 2, minus 1, 4 और minus 2, 8, or 2 और हमने जैसा कहा था कि आपको 3 place पे 0 लेके आना है यहाँ पे 0 आना चाहिए यहाँ पे 0 आना चाहिए और यहाँ पे 0 होना चाहिए और यह लाने के लिए हम यहाँ पे row transformation method का use करेंगे row transformation method यह calculation का use करके आप आसानी से यहाँ 0 ला सकते है कैसे लाएंगे देखिए यहाँ पे 3 row है तो यह है row 1 यह है row 2 और यह है row 3 तो हमें यहाँ पे row transformation method कैसे use करना है देखिए हमें यहाँ पे 0 लाना है इसका मतलब second row में हमें यहाँ 0 लाना है तो हम यहाँ पे क्या बनाएंगे देखिए हमें second row में लाना है तो r2 equals 2 यहाँ पे हम लिखेंगे r2 minus 2 of r1 देखिए यहाँ पे 2 है अगर आप यहाँ पे 2 ला लेंगे तो 2 minus 2 0 हो जाएंगा लेकिन यहाँ पे 2 है क्या नहीं है तो यहाँ पे 2 लाने के लिए इसको 2 से multiply करना पड़ेंगा इसका ठीक है यह देखिए first row को 2 से multiply कर रहे और उसको second row में से minus कर रहे तो वहाँ पे 0 आ जाएंगा उसी तरह से यहाँ पे भी आपको 0 चाहिए तो अगर आपको यहाँ 0 चाहिए इसका मतलब third row में 0 चाहिए तो third row में 0 लाने के लिए यहाँ पे क्या करना पड़ेंगा यहाँ प equations आपको तयार करना होता है रो का रो के साथ आपको calculation करना है या तो plus करना है या तो minus करना है depend करता है कि आपको क्या चाहिए result में तो देखिए हमें यहाँ पे 0 चाहिए तो हमने क्या किये 2 minus 2 किये तो यहाँ पे 0 आ जाएंगा इस तरह का calculation हमें 2 minus 2 करना है इसलिए हमने यह पर भी हमें 0 चाहिए, तो यहाँ पर minus 2 है, यहाँ पर हम plus 2 लेके आएंगे, तो minus 2 plus 2 करेंगे तो 0 हो जाएंगा, और यहाँ plus 2 करने के लिए इसको 2 से multiply करेंगे, तो देखो, row 1 को 2 से multiply करके, उसको row 3 में add करो, तो यहाँ पर 0 आ जाएंगा, चलो देखते हैं, कैसे, तो देखे, row 1 जो है, वो as it is है, row 1 में कोई changes नहीं है, क्योंकि आप सिर्फ row 2 और row 3 के लिए solve कर रहे हैं, तो चलो अब finally row 2 का calculation यहाँ पर लिखते हैंगे, row 2 में क्या-क्या elements हैं, वो हम देखेंगे, तो यहाँ पर क्या करना है, row 2 equals to row 2 minus 2 into row 1, तो यहाँ पर आपको क्या करना ह यह 0, ठीक है, इसका मतलब हम क्या कर रहे है, row 1 को 2 से multiply करके इसमें से subtract कर रहे हैं, तो 2 minus 2, 0, then minus 1 minus 6 हो जाएंगा यह, minus 1 minus 6 कितना, minus 7, ठीक है, हमने क्या किये, यह minus 1 यहाँ पूट किये, और यह 3 हमने यहाँ पूट किये, ठीक है, हमने यह minus 1 यहाँ पूट किये, तो क्या ह यह हो गया, यह हो गया, minus 1, minus 2 into, यह 3 हमने यहाँ पूट किये, तो यह ऐसा हो गया, तो minus 1 into minus 6, तो minus 1 minus 6 कितना, minus 7, इसलिए हमने यहाँ लिखे, minus 7, ठीक है, और अब next element के लिए हम देखेंगे, अब यह 4 और 5, तो 4 जो है, वो row 2 का element है, वो यहाँ रखो, और 5 जो है, वो row 1 का element है, वो यहाँ रखो, तो 4 यहाँ रखेंगे, तो हो जाएंगा, 4 minus 2 into, 5 हम यहाँ रखेंगे, तो into 5, तो यह क्या होगा, that is, 4 minus, 4 minus 10, 4 minus 10 कितना, that is minus 6, तो यह हम लिखेंगे, minus 6, ओके, और अब next, row 3 के लिए हमें, यहाँ पे solve करना है, row 3 का, यहाँ पे देखते हैं, row 3 के elements क्या आते हैं, बिलकोल इसी टाइप का calculation हमें करना है, तो यहाँ पे देखो, equation क्या है, row 3 plus 2 into row 1, तो यहाँ पे, row 3 के elements हमें यहाँ रखना है, और उसके respective row 1 के elements हमें यहाँ रखना है, ठीक है, तो देखो क्या होगा, यहाँ पे minus 2 यहाँ रखो, तो यह होगा, minus 2 plus 2 into, row 1 का element क्या है 1 है तो ये minus 2 plus 2 कितना 0 तो जाहिर सी बात है ये 0 होना तय है क्योंकि हमने आपको पहले ही कहा था हमें उसको 0 करना है और अब next ये 8 यहां रखो और इसका respective ये जो element है 3 वो यहां रखो ठीक है तो ये क्या होगा 8 यहां पे आया ठीक है next यहां पे 2 जो है वो यहां रखो और इसका respective 5 जो है वो यहां रखो तो क्या होगा ये 2 2 plus 2 into 5 ऐसा होगा ठीक है ये 2 जो है हमने यहां रखे और ये 5 जो है वो हमने यहां रखे तो 2 प्लस यहां हो जाएंगा 2 प्लस ये कितना 10 तो ये कितना 12 तो finally हम यहां लिखेंगे 12 ठीक है इस तरह से हमने लिखे finally यहां देखो यह जो matrix है यह check करो क्या यह upper triangular matrix है नहीं यह upper triangular matrix नहीं है क्योंकि हमने कहा था कि आपको 3 place पे 0 लेके आना है यह place पे यह place पे और यह place पे तो 2 place पे तो 0 आ चुका है लेकिन अब हमें यहां पे 0 लेके आना है लेकिन यहां पे 0 है क्या नहीं है तो यहां पे 0 लाना है तो हम क्या करेंगे हम यहां पे third row के लिए फिर से calculation करेंगे हमें third row में 0 लेके आना है तो third row का calculation second row के साथ करो यहां पे 14 है 14 minus 14 करेंगे तो 0 होगा तो यहाँ पर 14 है तो यहाँ पर 14 ले क्या हो अगर आप यहाँ पर 14 लाएंगे तो 14 minus 14 0 हो जाएंगा यहाँ पर 14 कब आएंगा अगर आप इसको 2 से multiply करेंगे तो किसको rho 2 को 2 से multiply करना है तो हम calculation क्या लिखेंगे यहाँ पर equation ऐसा लिखेंगे r3 equals to r3 plus 2 into r2 ठीक है हमने इसको ऐसा लिखे और अब देखते है इसका जो final matrix है वो क्या बनेंगा हम row 3 के लिए solve कर रहे हैं तो row 3 में सिर्फ changes होंगे row 1 और row 2 जो है वो as it is रहेंगे तो देखो row 1 हम as it is लिखेंगे 1, 3, 5 और 0, minus 7, minus 6 देखिए ये row 1 और row 2 हमने as it is लिखे जो यहाँ पर लिखा है बस row 3 में changes होंगे तो यहाँ पर row 3 के elements और row 2 के elements आपको यहाँ रखना है बस आपको respective element रखना है यह first element यहाँ रखो इसका respective यह first element यहाँ रखो तो यह होगा 0 प्लस 0 तो यह होगा पहला element 0 then यहाँ पर 14 यहाँ रखो इसका respective यह 7, minus 7 यहाँ रखो तो 14 यहाँ रखेंगे तो 14 प्लस 2 into minus 7 ठीक है देखो हम यहाँ पर लिखकी बता रहे 14 प्लस 2 into minus 7 तो यह हमने 2 into minus 7 ऐसा तो यह कितना 14 यहाँ पर 14 minus 14 कितना 0 तो finally यह हो जाएंगा 0 ओके तो finally हमने यहाँ पे 0 ला लिए और अब यह 12 यहाँ लिखो और इसका respective minus 6 यहाँ लिखो तो क्या होगा देखो यहाँ पे 12 आएंगा तो हम लिखेंगे 12 plus 2 into R2 की प्लेस पे क्या लिखो minus 6 लिखो तो यह 12 minus 12 कितना हो जाएंगा 0 तो यह हो गया 0 तो finally हमने यह matrix A find out कर लिए और यह upper triangular matrix है कैसे क्योंकि इसके lower triangular elements 0 है देखें यह lower triangular element 0 है इसका मतलब यह एक upper triangular matrix है आप कहेंगे सर यह भी 0 है यह 0 हो गया वह होने दो उससे कोई फरक नहीं पड़ता हमें सिर्फ 3 प्लेस पे 0 चाहिए थे हमें सिर्फ जो है यह place पे 0 चाहिए था देखो यह जो triangle ऐसा बनता है हमें बस वहाँ पे 0 चाहिए था यहाँ पे 0 आ गया तो यह matrix एक upper triangular matrix है और अब यहाँ पे हम rank find out करेंगे और rank find out करने के लिए जैसा हमने कहा था कि यहाँ पे non 0 row कितने है वो check करो तो यहाँ पे देखे यह first row क्या यहाँ पे सभी element 0 है नहीं इसका मतलब यह एक non 0 row है अब यह second row देखो second row में क्या सभी element 0 है नहीं इसका मतलब यह भी एक non 0 row है अब यह third row देखो third row में सभी element 0 है yes इसका मतलब यह एक 0 row है तो finally यहाँ पे non zero row की संक्यक कितनी है non zero row की संक्यक 2 है तो यहाँ पे हम लिखेंगे non zero non zero row कितने है 2 है और यहाँ पे non zero row 2 है इसलिए इसका rank जो है वो 2 हो जाएंगा तो हम लिखेंगे rank of matrix A is equal to 2 that is r of A is equal to 2 तो finally हमने यहाँ पे rank find out कर लिए question में जो find out करने के लिए कहा था वो हमने find out कर लिए उमिद करता है कि यह आपको समझ में आया होगा आज हमने rank of matrix का पहला problem solve किये और rank क्या होता है कैसे find out करना वो पूरी तरह से हमने explain किये उमिद करता है जो कुछ भी हमने बताया है वो सब आपको समझ में आया है इसके पहले भी हमने mattresses और दूसरे topics के काफी सारे problems solve किये थे तो इसके पहले के सभी problems और सभी topics study करने के लिए आज के वीडियो के description में जाएए वहाँ पे आपको इसके पहले के सभी topics के playlist का link मिल जाएगा वो link पे click करके आप आसान इसे इसके पहले के सभी videos देख सकते हैं आपको अगर आज का वीडियो पसंद आया है तो आप इसे like करिए अपने friends जिनको इसकी ज़रूत है आप उनके साथ इसको share करिए कुछ doubts है तो आप हमें comment section में पूस सकते हैं और आपने अभी भी अगर हमरा channel subscribe नहीं किया है तो आप इसे subscribe करिए ताकि इसी तरह के useful videos आपको हमेशा मिलते रहें तो मिलते हैं next video में Thank you very much